Hello everyone, हम लोग पर रहे हैं क्लास 9 के हिस्ट्री का चैप्टर 3 नाजिजम एड़ राइज आफ हिटलर, ओके चलिए पहला टॉपिक क्या है, बर्थ अफ दे वेमार रिपब्लिक वेमार रिपब्लिक कैसे बना, तो याद रखिएगा वेमार एक जगा का नाम है और रिपब्लिक मतलब रूल आफ पीपल, लिख लिजएगा, रिपब्लिक मतलब रूल आफ पीपल, ठीक, और वेमार क्या है, वेमार प्लेस का नाम है, जहाँ पर सबसे पहले बार मीटिंग हुई, उसी प्लेस का नाम है, खेर, आगे देखते हैं क्या है, ठीक है, उसके बा इंपायर लिखा हुआ है देखिए राजा राजा अगर किसी एक जगा पर रूल कर रहा है तो उसको हम कहते हैं Kingdom क्या कहते हैं हम उसको Kingdom कहते है ठीक और अगर राजा एक से जादा जगा पर रूल करता है तो उसे हम क्या कहते हैं empire कहते है तो बात होती है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार से पहले फर्स्ट वर्ल्ड वार कब हुआ 1914 से 1918 तक तो इस से पहले जर्मनी जो है बहुत powerful empire हुआ करता था ठीक है बात समझ में आई है न empire मतलब समझ रहे हो न 1914 से पहले यानि कि फर्स्ट वर्ल्ड वार से पहले वाह पर किसका रूल है rule of king rule of king ठीक चलिए second point क्या है फर्स्ट वर्ल्ड वार was found between central power and allies अब देखें पहला जो world war अब का हुआ न वो दो European power के बीच हुआ एक तरफ थे central powers और दूसरे तरफ थे allies central power में कौन-कौन Germany, Austria और Ottoman टर्की ठीक है और allies की तरफ कौन-कौन थे England, France and Russia और बाद में November 1917 में US ने भी इस world war को जोईन किया और finally 1918 में due to the help of US United States finally world war first खतम हुआ ओके यानि कि एक तरफ मुनार्की वाले लोग है central power Germany में भी empire करूल था और श्रिया ओटोमंटर की तीनों में और इधर England, France, Russia यहाँ पर उस time तक जो आपकी liberty का concept है, democracy का concept है यह आ चुका था, तो यह पहला first industrial war था यह जो आपका First World War हुथा यह पहला Industrial War था पहली बार लोग बारूद का इस्तमाल कर रहे थे पहली बार लोग गन का इस्तमाल कर रहे थे राइफल बरे बरे राइफल बंदूख हो गए इन सब चीजों का इस्तमाल कर रहे थे लोग वार में ठीक है तो इससे क्या हुआ कि बहुत जादा नुकसान हुआ, बहुत लोग मारे गए, मतलब आप कह सकते हो कि जो आपका डेथ है ना, डेथ, ये बहुत जादा हुआ, बहुत जादा लोग मारे गए, ठीक है, खेर, एट लास्ट, देखे, अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अब देखो क्या होता है, कि शिडवात में तो जर्मनी जो है, जर्मनी फ्रांस के उपर, बेल्जियम के उपर अपना पकर बना लेता है, मतलब इस टार्टिंग में जर्मनी जीतता है, लेकिन जब नवंबर, नवंबर 1917 में, युएस जब इंटर करता है, तो इसके वज़े से, धीरे धीरे ये लोग लड़ाई हारना शुड़ू करते है, सेंट्रल पावर, और फाइनली, 1918 आते आते, पूरी लड़ाई खतम हो जाती है, उसके बाद राजा को abdicate कर दिया जाता है अब देखो क्या हुआ देखें बताते हैं जर्मानी में जिस टाइम पर राजा का रूल था ना 1914 के टाइम पर 1914 के टाइम पर तो इस टाइम पर बहुत सारी पार्टीज भी बनी हुई थी पॉलिटिकल पार्टीज हाँ वो फॉंक्शन में नहीं थी लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज बनी हुई थी ठीक है तो ये पॉलिटिकल पार्टीज ने फायदा उठाया जब war खतम हुआ तो जर्मन इंपेरर को अपना गद्दी छोड़ना परा ठीक अपना सिहांसन छोड़ना परा और इन्हों ने ये जो parliamentary parties जो थी ठीक है इन्हों ने बोला कि चलो अब हम लोग एक काम करते हैं उस टाइम पे इनका नाम national assembly हो करता था ठीक है इन्हों ने बोला कि हम लोग एक काम करते हैं हम लोग वेमार में अपनी meeting बुलाते हैं और वहाँ पर मिल कर हम लोग एक parliament form करेंगे जिसमें democratic constitution होगा और हम लोग अपना federal structure रखेंगे और voting होगा universal adult franchise के basis पर मतलब क्या है सर मतलब समझ यह तो बात हुई कि democratic constitution रखेंगे यानि कि ऐसा समविधान ज तो सभी लोगों को equal equal rights देगा ठीक federal structure कहने का मतलब power divide होगा जैसे देखिए आज हमारे हाँ power divide है central में है ना central में और state में power हमारे हाँ divided है तो इसको कहते है federal structure जहाँ पर power divided हो ठीक तो federal structure constitution और सबसे में था universal adult franchise universal adult franchise कहने का मतलब सारे male और female जो की eligible है vote करने के यानि कि जो adult है जो 18 प्लस है 18 से उपर है adult है वो लोग vote कर सकते हैं तो इस चीज़ को इस चीज़ को allow किया गया जर्मनी में तो तीन काम हो गया एक democratic constitution दूसरा federal structure और तीसरा universal adult franchise ठीक तो German parliament is known as restart अच्छा जैसे कि अभी आपने देखा कि ये जो national assembly थी ये जो आपका national assembly था national assembly इस national assembly का meeting कहां हुआ वेमार में कहां हुआ वेमार में है ना तो इसी लिए नाम क्या परा है वेमार रिपॉब्लिक समझे अच्छा तो इन्होंने इन्होंने वोटिंग किस बेसिस पर करवाया सबसे universal adult franchise के बेसिस पर और इन्होंने इन्होंने election जीत कर एक parliament बनाया German parliament जिसको हम rich stack के नाम से जानते हैं ठीक है rich stack ठीक है it was not supported by all the people of Germany due to the treaty of Versailles लेकिन ये वेमार रिपॉब्लिक जो था इसने गलती कर दी इसने एक समझोता कर लिया allies के साथ ठीक है कहां किया तो Versailles में Versailles नाम के जगा पर तो इसी लिए इसका नाम क्या परा है treaty of Versailles समझे तो Versailles नाम के जगा पर इन्होंने treaty कर लिया अब क्या treaty था कि जो इन पर भाड़ी पड़ा लोग ने इनको सपोर्ट करना बंद कर दिया कि हम वेमार रिपॉब्लिक को सपोर्ट नहीं करेंगे तो आखिर ऐसा क्या था उस treaty में चलिए वो समझते हम लोग देखिए treaty of Versailles ठीक है treaty of Versailles नोटस आप लोग बना लीजेगा यहीं से देखकर या फिर मेरे वेबसाइट पर से आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजेगा देखिए मेरा वेबसाइट क्या है मेरा वेबसाइट है aspirant950505.logspot.com ठीक है इस वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं PDF को यह जो नोटस है इसके PDF को या फिर आप वहाँ से देखकर लिख भी सकते हैं ठीक है चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं अब ट्रीटी अफ वर्सलीस क्या था तो इट वाज ए हार्श पीस ट्रीटी इंपोस्ट बाई अलाईज यह वो ट्रीटी था जो अलाईज अलाईज और जर्मनी के बीच हुआ जर्मनी के तरफ से कौन थे वेमार रिपॉपलिक ठीक है तो बात यहां आए सर कि यह ट्रीटी बहुत जादा भले यह एक पीस ट्रीटी था मतलब समझें पीस ट्रीटी मतलब एक ऐसा समझ होता जो की शान्ती के लिए किया गया हो शान्ती बनाय रखने के लिए silence बनाए रखने के लिए peace बनाए रखने के लिए लेकिन ये जो peace treaty था न बहुत ज़ादा भाड़ी पड़ गया जर्मन के लोगों के उपर तो इसलिए यहाँ पर use किया गया term harsh peace treaty समझ में आया तो ये जो peace treaty sign हुआ treaty of versalis बहुत भाड़ी पड़ा जर्मन के लोगों को अब कैसे पड़ा वो देखिए जर्मनी ये गलत लिखा हुआ है जर्मनी lost its overseas colonies देखिए जैसे ये है country A ठीक और ये है country B मान लिजे कि country A वालों ने country A वालों ने country B sorry country A वालों ने मान लिजे country B के कुछ जगा को अपने control में कर लिए मान लिजे इतने जगा पर अपना government चला रही है कौन country A तो ये जो particular जगा है आपका ठीक है ये जो particular जगा है आपका हुआ तो ये इस A का colony कहलाएगा क्या कहलाएगा colony ठीक है कौन सा वाला part तो ये वाला part ठीक है क्या कहलाएगा colony of A तो जर्मनी ने भी बहुत सारे other other countries पर अपना government बनाया हुआ था जिसको हम क्या कहते हैं जर्मन colonies तो जब ये पीस ट्रीटी शाइन हुआ ट्रीटी आफ वर्सली इज तो उसके वज़ा से जर्मनी का जो भी अपना कॉलनी वगारा हुआ करता था उन सब को अलाइज ने अपने कंट्रोल में ले लिया ठीक उसके बाद यानी की एक बटा दसवा हिस्सा जो है जर्मन पोपोलेशन का इसको भी अलाइज ने अपने कंट्रोल में ले लिया यानी की अगर जर्मनी का population सो रहा होगा तो इसका दसवा हिस्सा ठीक है यानी की दस इतना population अलाइज ने ले लिया तो जब आपके पास population ही नहीं रहेगा, काम करने के लिए लोग ही नहीं रहेंगे, तो आपकी economy कैसे आगे बढ़ेगी, है न, उसके बाद 13% जो है जर्मानी की जमीन भी उन्होंने ले लिया, यानि कि अगर ये 100% हिस्सा है जमीन का, तो इसका 13% हिस्सा, अलाइज ने इस peace treaty के according, अपने अंडर में ले लिया, समझे, उसके बाद 75% iron और 26% coal, इसको भी उन्होंने ले लिया according to the peace treaty, अब सोचे, आपके पास industry है, और industry में अगर आपको machine बनाना है, तो आप machine किस चीज़ से बनाओगे, obviously iron से बनाओगे, iron और steel से, iron तो ले लिया आपका, अच्छा, अगर आप बाहर से machine खरीद भी लेते हो, तो वो किस पर चलेगा, कोईला पर, लेकिन कोईला भी आपका ले लिया, ठीक है, अच्छा, ये सारा चीज़ बटा किन लोगों में, तो फ्रांस में बटा पोलैंड, डेनमार्क और लिथुआनिया, जो भी आसपरोस के लोग थे, जर्मनी के उनमें ये सारी चीज़े बट गई, क्या-क्या बटा, कॉलनी, दूसरा, पॉपुलेशन, तीसरा, टेरिटरी, और चौथा, आईरन, और पांचवा, कोईला, समझे, अच्छा, और भी तुड़ा हल, क्या हुआ, कि इन पर जो है, वार कमपनसेशन लगा दिया गया, अलाईज ने क्या कहा, कि देखिए, लडाई तो आपके वज़े से स्टार्ट हुआ, आपने ही सबसे ज़ादा नौटेंग की किया, तो अब जितना भी हमारा खर्चा लगा है, ठीक है, यानि कि लडाई में, अलाईज में जितने भी कंट्रीज थे, उनका जितना भी खर्चा लगा है, वो सारा का सारा खर्चा जर्मनी को पे करना होगा, जो की है, 6, 6 बिलियन पाउंड, समझे, इतना रुपिया जर्मनी को, as a war compensation वापस करना होगा, अलाईज को, ठीक है, उपर से अ जादा रिसोर्स वाला जो एरिया है, वो है रहाइन लेंड, उसको अकुपाई कर लिया, बोला कि अब ये हमारे पास रहेगा, ये गलत स्पेलिंग है, अकुपाईट का, सही कर लिजेगा, O C C U P I E D, ठीक है, तो कितना सोचो, कितना जादा बदमाशी हो रहा है, कि आईरन भी ले लिया, कोईला भी ले लिया, फिर population भी ले लिया, जमीन भी ले लिया, इन पर कर्जा भी चढ़ा दिया, और इनका जो रिसोर्स वाला एरिया था, जिससे थोड़ा बहुत ये कमा ल लिया, तो यही सारा वज़ा है, कि इस ट्रीटी को, इस ट्रीटी को humiliating ट्रीटी कहा जाता है, मतलब सबसे भ्यानक ट्रीटी, सबसे भ्यानक समझाता, और disgrace ट्रीटी भी कहा जाता है, मतलब बहुत बेजज़ती करने वाला, यानि कि डिस ओनर करने वाला ट्रीटी, समझे, क ऐसा treaty जो आपका dishonor करता हो यानि कि आपका बेज़जती करता हो I hope आपको समझ में आया होगा अना चलिए अब क्या है the effects of the war अब जो first world war हुआ तो उसका क्या क्या effect रहा the war had a very bad impact बहुत बुरा प्रभाव परा Europe के countries पर हुआ ऐसा कि पहले योरोप की जो country थी न ये लोगों को कर्ज देती थी लेकिन अब ये हाल हो चुका था कि ये लोग खुद कर्जे में डूप चुके थे योरोप के countries और ये सब जो भी problem हुआ न वार के बाद जो भी impact परा वार के बाद European countries पर इन सब का जिम्मेदारी वेमार रिपबलिक पर चला गया जो कि जर्मानी में नया नया ताजा ताजा पावर में आया है है लो तो कैसे गया भाई कि सारा का सारा लडाई जगरा का खडचा यानि कि war compensation ठीक है war compensation सारा का सारा 6 billion pound का किन पर थोप दिया गया तो जर्मानी के उपर समझ भाई है तो बहुत बुरा प्रभाव पड़ा तो जो लोग वेमार रिपबलिक को सपोर्ट करते थे उनको नवंबर क्रीमनल्स कहा जाने लगा सोचो अपने ही देश में बेज़ती होना शिडू हो गया तो पहले तो भाई सोसाइटी का हाल एकदम खड़ाब हो गया था दूसरा लोग वेमार रिपबलिक को नवंबर क्रीमनल्स करके चिढ़ाते थे इनके जो सोचलिस्ट जो थे इनके सपोर्टर कैथलिक्स, डेमोक्रेट्स ये सारे लोगों को नवंबर क्रीमनल्स बोल बोल कर लोग चिढ़ाते थे क्योंकि पीस ट्रीट ही नवंबर में साइन किया तो इनकी बेवकूफी थी, ऐसा लोग चिढ़ाते थे ठीक है, और उपर से क्या हो गया समाज में, समाज में soldier लोग को civilian से ज़ाधा इज़त दिया जाने लगा ठीक है civilian से ज़ाधा इज़त दिया जाने लगा देखो होता क्या था ना कि अब नेता लोग जो है आपके media है ये ज़रा ज़रा सा बात को एकदम ऐसा करके दिखाता है कि लोग को लगता है कि यही सचा आई है तो media और politician ने trench life को trench life को यानि कि soldier लोग जहाँ पर रहते है ना तो उनकी जिन्दगी को बहुत ज़ाधा glorify किया कि आरे बहुत अच्छी life है बहुत अच्छा है एकदम बहुत बढ़ियां इन लोग life जीता है ठीक है is lavish कि इस वो soldier की life है ना एकदम lavish life है खुट ठाट बाट से रहते हैं लेकिन ऐसा situation नहीं था इसका just opposite था क्या था situation देखिए जो soldiers की life थी ना बहुत दुख भड़ी थी बहुत परिशानी से थी और लोग को मतलब trench में रहना पड़ता था यह मान लिजीए कि यह जमीन है आपका ठीक जमीन में आप नीचे क्या कि यह गढ़्धा कोद दीए क्या कि यह गढ़्धा कोद दीए एक तरफ से सीड़ी रखे हम आने का ठीक है और दूसरी तरफ से सीड़ी है बाहर जाने का आप उपर से हम इसको प्लास्टर करके पुरा कवर कर दीए पुरा प्लास्टर करके कवर कर दीए ठीक है पुरा प्लास्टर करके हम इसको कवर कर दीए अब देखो अब क्या होगा अब क्या होगा कि सोल्जर जो है आपके इधर एक बेस्मेंट उपर बना के रखा जाता है तो इस पर चढ़ेंगे soldier लोग अब इधर firing करेंगे अपना समझे इधर बंदुख निकाल के firing करेंगे दुश्मन सेना को लेकिन दिक्कत यह है कि आने का रास्ता इकिए जाने का रास्ता इकिए आप बाहर निकलोगे तो आपको दुश्मन मार देगा तो क्या होता था कि लोग इसमें गोली खाके मर जाते थे ठीक है और उनके लाश को चूहा खाता रहता था अब ऐसे ही situation में यहाँ पर soldier जो है लड़ते रहते तो सुचे ट्रेंच लाइफ कितनी खराबती है ना लेकिन नेतलुक्या कि यह बहुत जादा ग्लोरिफाई कर दिये मीडिया खूब एकदम वहाँ वही कर रहे लेकिन ऐसा नहीं था soldier बेचारे फस जाते थे जो सड़े गरे लाश हुआ करते थे उनको चूहा खाता रहता था उसी situation में वो लोग फसे रहते थे ईवें उन पर जहरीला गैस छोड़ दिया जाता था उनको दुष्मन का सामना करना पड़ता था कभी कभी दुष्मन ही उसमें गुछ जाता था मारने लगता था उपर से अगर वार हारने लगे तो बेचार लोग का रैंक भी घटा दिया जाता था ठीक है तो इतना जादा एग्रेसिव प्रोपागेंडा फैलाया गया नेता लोग क्या-क्या बोलता था जा जाके कि देखो ट्रेंच लाइफ जो है बहुत लैविश है एकदम ठाट बाट का जिन्दगी है और इनसान को चाहिए कि वो एग्रेसिव बने हमेशा लड़ाई करने के लिए तयार रहे स्ट्रॉंग बने और मैस्कुलीन बने एकदम फिट एन फाइन होना चाहिए उसको तो इस तरह का जब सेंटिमेंट फैलाया जाएगा तो क्या होगा जनता पर इंपक्ट तो पड़ेगा लेकिन जनता के सामने राज खुल गया अब जब राज खुल गया तो जनता ने विर वेमार रिपब्लिक को धीरे-दीरे डाउन कर दिया तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि डेमोक्रेसी एक बहुत कमजोर आइडिया था जो कि जादे दिन तक नहीं चल पाया वेमार रिपब्लिक इस्टैबलिश तो हुआ लेकिन अपने ही गलतियों के वज़े से डेमोक्रेसी से लोगों का विश्वास उढ़ गया यानि कि उन पर से लोगों का विश्वास उढ़ गया और अब किसके तरफ बरेंगे हम लोग डिक्टेटर्शिप के तरफ तो नेक्स टॉपिक हमारा होगा पॉल्टिकल रैडिकलिजम एंड इकोनॉमिक क्राइस ठीक है तो आज का लेक् वेबसाइट बता ही दिया है एक बार फिर से वेबसाइट का लाम लिख देता हूँ नोट कर लीजेगा एस्पिरेंट नवी 05.blogspot.com ठीक तो इस वेबसाइट पर आपको नोट भी मिल जाएगा और ये सारा वीडियो भी वहाँ पर मिल जाएगा ठीक है चलिए मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई